Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. और जो भी हमारे साथी इधर पे अभी क्लास में आ चुके हैं, सभी से निवेदन है कि अपने फ्रेंड्स को, जो भी लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं, उनको मैसेज कर दीजिए जिससे कि सभी लोग क्लास में आ जाएं। दो मिनट का वक्त और है, उसके बाद हम क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं, जाएंगे। तो आज की हमारे क्लास का टॉपिक है, हम बहुत ही फास्ट रिवीजन करेंगे और आपकी जिम्मेदारी है कि जहां पर आपको समझ में नहीं आता है वहां पर आप हमें रोक करके पूछेंगे, क्योंकि मटेरियल बहुत सारा है, पढ़ाना बहुत कुछ है, तो स्पीड बहुत तेज रहेगी और आपको रोक करके हमें पूछना पड़ेगा जहां पर भी आपको डाउट लगेगा। क्वेश्चंस आपके सामने हैं, पीडीएफ आपको थोड़ी देर के बाद ग्रुप में या जिस भी जगह पे आप जुड़े हुए हैं आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएगी। बच्चों आज का टॉपिक है हमारा एरिया ऑफ इंटीग्रल, मतलब कि समाकलन का अनुप्रयोग। ओके, तो सबसे पहले बड़ी स्पीड के साथ हम चलेंगे, याद रखिएगा जहां पर भी आपको प्रॉब्लम है सो आपको हमें इंटरप्ट करके रोकना पड़ेगा और पूछना है। So y equal to sine x का एरिया निकालना है जीरो से लेके पाई तक का, तो ये साइन एक्स का ग्राफ है जीरो से लेके पाई तक में। क्या करना है, सिंपली इंटीग्रेट करना है y को साइन एक्स को जीरो से लेके पाई तक में, और एरिया कितना आएगा, टू स्क्वायर यूनिट। तो वैसे भी आप जानते हैं कि साइन के एक पार्ट का एरिया कितना होता है, टू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, the area of the region bounded by the curve a y square equal to x cube. Okay, और किसके साथ निकालना है, वाई एक्सिस के साथ। तो वाई एक्सिस के साथ हमको एरिया निकालना है, तो एक्स का फंक्शन बनाना पड़ेगा। सो ये क्या बन जाएगा, x cube is equal to a y square. So x equals to कितना हो जाएगा, एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा ए वाई स्क्वायर का power one by three. So a का power one by three and y की पावर टू बाई थ्री, और लिमिट क्या है वाई की, ए से लेकर के टू ए तक। ओके, सो ये a y square equal to x cube आपके पास कर्व है, तो आप इसको अब इंटीग्रेट कर दीजिए। देखिए आपकी जो इंटीग्रेशन लिमिट जाएगी वो जाएगी y इक्वल्स टू ए से लेकर y equals to two a तक। तो x का फंक्शन हो चुका है, और जब आप y के अलोंग इंटीग्रेट करते हैं तो फंक्शन क्या होता है, x dy, और यहाँ y की लोअर लिमिट होती है और यहाँ y की अपर लिमिट होती है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी तरीके से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ये देखिए थोड़ा सा बता देता हूँ, इसमें फंक्शन रख दिया आपने और लिमिट लगा दी ए से लेकर टू ए, इसके बाद का काम आप कर ले जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, find the area of the region bounded by y square equal to two x and x minus y equal to four. <clears throat> Okay, तो लाइन आपके पास है y square equal to two x and x minus y equal to four. तो सबसे पहले क्या करिए, अपने पास लाइन बनाइए, और ये लाइन जो है दो पॉइंट पर आपके पैराबोला को कट कर रही है, y square equal to two x. तो किस तरीके से सॉल्व करेंगे, लिमिट क्या बनेगी, लिमिट बनेगी माइनस टू से लेकर के फोर। किस में हो रहा है इंटीग्रेशन, एक्स में नहीं वाई में। देखिए आपको इंटीग्रेशन यहाँ पे बेहतर क्या रहेगा, आपको वाई में इंटीग्रेट करना सही रहेगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए आपको पैराबोला का एरिया, शेडेड एरिया निकालना है, तो माइनस टू से लेकर के फोर तक पहले आप लाइन का एरिया निकालेंगे, क्योंकि लाइन शेड करेगी, और लाइन में से पैराबोला का एरिया क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। यस, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट सवाल है, आराम से वक्त देख के इसको सॉल्व कीजिए। तो करना क्या है, सबसे पहले आपको आपको सबसे पहले इसके कट पॉइंट निकालने हैं, लाइन के और पैराबोला के। तो लाइन और पैराबोला के कट पॉइंट आप सॉल्व करेंगे। Y के लिए आपके पास लाइन और पैराबोला के कट पॉइंट आ जाएंगे। Y की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई, माइनस टू आ गई, मतलब integration माइनस टू से लेके फोर। फिर इसको सॉल्व कर देंगे तो ये आ जाएगा। कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा। अगला क्वेश्चन है y square equal to six x and x square equal to six y के बीच का पैराबोला का आंसर निकालना है। तो ऊपर वाला कर्व कौन सा है, ऊपर वाला कर्व है y square equal to six x और नीचे जो कर्व है वो आपके पास है x square equal to six y. तो आप इसको सॉल्व कीजिए, y square equal to six x और x square equal to six y का कट पॉइंट निकालेंगे सिक्स कॉमा सिक्स। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक ऊपर वाला एरिया कितना है, जीरो से लेके सिक्स तक, और नीचे वाला एरिया जीरो से लेके सिक्स तक माइनस कर दीजिए। तो लिमिट जीरो से लेके सिक्स ऊपर वाले का y माइनस नीचे वाले का y, इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा। डन, ओके, यस। देन इसके बाद देखिए find the area enclose by the curve x equal to three cos t and y equal to two sine t. ये क्वेश्चन आपको टी की फॉर्म में दे करके परेशान कर रहा है। सो सो सिंपल क्या करिए, सबसे पहले x upon three equal to cos t and y upon two equal to sine t, दोनों का स्क्वायर करके ऐड कर दीजिए। तो x square upon nine plus y square upon four equal to cos square t plus sine square t कितना हो जाएगा वन। मतलब ये आपके पास क्या है, एलिप्स, और आपको फाइनली फिर एलिप्स का एरिया निकालना है, ठीक है ना। तो आपको एलिप्स का एरिया निकालना है, ये आपके पास आ गया एलिप्स। अब एलिप्स के बाद आप क्या कर देंगे, जीरो से लेके थ्री तक लिमिट लगा करके वाई डी एक्स कर दीजिए, ये बन गया आपके पास वाई डी एक्स, और इसका सॉल्व कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा आपके पास में सिक्स पाई। डन। ये P T, P D F आपको अभी मिल जाएगी, तो बड़े आराम आराम से क्वेश्चंस कर लीजिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, find the area of the included by the parabola y equal to three x square plus four. तो y की पावर वन है, मतलब ऊपर की तरफ एक पैराबोला जाएगा, और लाइन क्या दी गई है, three x minus two y plus twelve equal to zero. तो three x minus two y plus twelve equal to zero को हम सॉल्व करेंगे और three x minus two y plus twelve equal to zero जो लाइन कट करेगी पैराबोला को वो दो पोजीशंस पे कट करेगी, और इन दो पोजीशंस के बीच में सबसे ऊपर किसका है, लाइन का एरिया है। तो लाइन के एरिया में से हम पैराबोला के एरिया को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें पैराबोला के कट पॉइंट निकालने हैं। तो x के लिए हम दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे। x के लिए दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करने पर हमारी वैल्यू आ चुकी है x इक्वल टू फोर और x equal to minus two. So हमारे पास एक कोऑर्डिनेट बन गया x की जगह माइनस टू, एक कोऑर्डिनेट बन गया x की जगह फोर, और माइनस टू से लेकर के फोर तक किसका एरिया, ऊपर कौन है, लाइन है, तो ऊपर है लाइन का एरिया, माइनस माइनस टू से लेकर फोर तक पैराबोला का एरिया, और इस तरीके से सॉल्व कर लेंगे तो आपके पास फाइनली आंसर आ गया है। नेक्स्ट मूव करते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, find the area of the region bounded by the coordinates x equal to A T square y equal to two A T. अब आपको जानकारी है तो ये पैराबोला बनाता है, नहीं जानकारी है तो डोंट वरी, आप इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए x equal to A T square है ए टी स्क्वायर है, तो टी की जगह क्या पुट कर दिए, वाई अपॉन टू ए, तो एक्स इक्वल टू ए और टी की जगह आप पुट कर दीजिए वाई अपॉन टू ए, तो टी की जगह वाई अपॉन टू ए आपने पुट कर दिया, होल स्क्वायर कर दिया, तो एक्स इक्वल्स टू ए और वाई स्क्वायर और नीचे कितना हो गया फोर ए स्क्वायर, ए के से ए के कैंसिल हो गया, so y square equal to four a x बन गया। इट मीन्स ये जो पैराबोला का इक्वेशन है y square equal to four a x की इक्वेशन है। अब आपको जो सोल्यूशन चाहिए है इसका t इक्वल टू वन से लेकर t इक्वल टू टू का एरिया, तो x की वैल्यू में t इक्वल टू वन डाली, तो t इक्वल टू वन डालने पर एक आएगा x इक्वल टू ए और t इक्वल टू टू डालने पर आएगा x equal to four a, मतलब आपको एरिया निकलेगा a से लेके फोर ए तक का। तो a से लेके फोर ए तक का एरिया किस तरीके से निकलेगा, देखिए डबल हो जाएगा क्योंकि नीचे भी जा रहा है ऊपर भी जा रहा है, तो टू टाइम्स लगाना ना भूलें। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे टू टाइम्स करना पड़ेगा, तो टू टाइम्स आपने कर दिया, लिमिट जीरो से लेकर के four a, okay, and y d x. तो वाई यहाँ पे क्या बनेगा आपके पास में, y square equal to four a x है, तो under root two, sorry two under root a x, बस सिंप्लीफाई कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, find the area of the region above the x axis. याद रखिएगा region above the x axis मतलब इसमें आपको टू नहीं करना है, नीचे वाला पार्ट इंक्लूड नहीं होगा, included between the parabola y square equal to a x. तो आपके पास एक y square equal to a x parabola चला जाएगा, ओके, और circle x square plus y square equal to two x, और सर्किल क्या हो जाएगा x square plus y square equal to two x. अब थोड़ा सा आप याद कर लीजिए इस चीज़ को कि हमेशा सर्किल जो होता है वो पैराबोला के ऊपर हुआ करता है, क्योंकि अगर आप अगर आप पैराबोला के अंदर सर्किल को बना देंगे तो सर्किल अंदर रहेगा तो पैराबोला इंक्लूड नहीं करेगा, इसलिए हमेशा सर्किल को ऊपर रखिए, पैराबोला को अंदर रखिए। आपको कौन सा एरिया चाहिए है, आपको ये वाला एरिया यहाँ तक चाहिए है, ओके। तो हमें ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट हमें निकालना पड़ेगा कि ये पॉइंट क्या है। तो ये पॉइंट वहाँ वो है जिस पर पैराबोला और सर्किल आपस में एक दूसरे को कट कर रहे हैं। तो हमें x की वैल्यू चाहिए, तो इसके लिए चलिए हम x को सॉल्व करते हैं। So x square plus y square equal to two x हमारे पास इक्वेशन है। तो वाई स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, ए एक्स, तो x square plus y square की जगह ए एक्स और minus two a x equal to कर दूंगा तो जीरो आ जाएगा। तो x square minus a x equal to कितना हो गया, जीरो हो गया। एक्स कॉमन ले लिया तो x minus a equal to zero, मतलब एक हाँ मेरे पास आ गया एक्स इक्वल टू जीरो और दूसरा बन गया एक्स इक्वल टू ए। तो एक बार मेरे पास लिमिट बनी एक्स इक्वल टू जीरो, एक बनी एक्स इक्वल टू ए, तो मतलब हमको जीरो से ए तक ऊपर है सर्किल और नीचे है पैराबोला। तो दोनों के एरिया को डिफरेंस करेंगे तो कॉमन एरिया आ जाएगा। तो नीचे से लेके देखिए एक्स इक्वल टू जीरो, हमको जी ए से एक्स की लिमिट से मतलब है, वाई की लिमिट निकाल तो लो बट हमारे किसी काम की नहीं है, so this is absolutely useless. तो यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए जीरो से लेकर के ए तक सर्किल का वाई माइनस ज़ीरो से लेके ए तक पैराबोला का y, क्योंकि सर्किल ऊपर है और पैराबोला नीचे है, तो सर्किल का y integrate with respect to x and parabola का y integrate with respect to x। अब देखिए इसको अलग अलग आप सॉल्व कर लीजिए। देखिए जीरो से लेकर के a under root two a x minus x square और दूसरा बचेगा माइनस कितना, जीरो से लेके a under root a x. तो ये तो सिंप्लीफाई हो जाएगा सिंपली। इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसमें आप x equal to two a sine square theta substitute कर दीजिए। एक तरीका तो ये है, दूसरा तरीका ये है जो मुझे अच्छा लगता है, जीरो से लेके ए आप माइनस साइन कॉमन ले लीजिए, ये बन जाएगा x square minus two x. अब इसके बाद आप इसका क्या करिए, कंप्लीटिंग द स्क्वायर करके इसका पूर्ण वर्ग बना लीजिए और पूर्ण वर्ग बनाने के बाद इसको आप सॉल्व कर लीजिए, जो कि आपके लिए बहुत आसान रहेगा। ओके, कंप्लीट स्क्वायर करके इसको सॉल्व कर लीजिए, जो कि आपके लिए आसान रहेगा। ओके, इस method से भी करना हो आपको तो सब्सटीट्यूशन देखिए क्या करना पड़ेगा आपको, आपको यहाँ पे पुट करना पड़ेगा x equal to two a sine square theta, x equal to two a sine square theta करके आप इसको हल कर सकते हैं। ओके, यस, ये इसका पूरा सोल्यूशन है, ये आंसर आपके पास आ जाएगा। Then अगला क्वेश्चन है, find the area of the minor segment of the circle x square plus y square cut the line x equal to a by two. तो ये लाइन आपके पास क्या है, x equal to a by two. तो माइनर सेगमेंट कौन सा होगा, छोटा वाला हिस्सा यही होगा, क्योंकि ये तो बड़ा हो जाएगा, साफ दिख रहा है। तो x equal to a by two में आपको निकालना है एरिया, ये वाला एरिया निकालना है। सो लिमिट कैसे अप्रोच करेगी, ए बाई टू से लेकर के ए तक, और यहाँ पर क्या आएगा, y d x. Okay done. तो इसको सॉल्व कर लीजिए, y की वैल्यू रख दीजिए ए बाई टू से लेकर के ए तक, ये देखिए लिमिट लग गई है ए बाई टू से लेकर ए, और y d x मतलब a square minus x square d x, तो इसका डायरेक्टली फॉर्मूला होते ही है, इसको लगा करके आप सॉल्व कर लीजिए, ये आपके पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, the area enclose by the circle x square plus y square equal to two is. Okay, x square plus y square equal to two है, तो x square plus y square equals to क्या होता है, रूट टू का स्क्वायर। भाई रेडियस रूट टू है तो मैं क्यों जाऊं, अगर ऑब्जेक्टिव की बात कर रहे हो तो सीधे सीधे आंसर होता पाई आर स्क्वायर, तो पाई इंटू आर का स्क्वायर कितना, रूट टू का स्क्वायर टू, तो आंसर इसका कितना होगा टू पाई, ये होगा। और अगर आप सब्जेक्टिव method से बात करोगे तो जीरो से लेकर के root two under root two minus x square का integration कर दूंगा तो ये आ जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, area enclosed by x square upon a square plus y square upon b square equals to one is. आपको x square upon a square plus y square upon b square equal to one तक का एरिया निकालना है। कैसे निकालेंगे देखिए, तो y की वैल्यू यहाँ से निकाल लेते हैं, तो y square upon b square equal to कितना हो जाएगा, देखिए one minus x square upon a square, तो वाई स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा बी स्क्वायर, और यहाँ से एलसीएम आएगा, ये हो जाएगा a square minus x square upon कितना हो जाएगा ए स्क्वायर। अगर आप अंडर रूट ले लोगे तो वाई की वैल्यू आ जाएगी। ओके, और ये एक क्या है, एलिप्स है, तो एलिप्स के एरिया को आप चार पार्ट में कर देंगे।
चार पार्ट में इसको इंटीग्रेट इस तरीके से करना पड़ेगा, तो फोर टाइम्स ले करके आप इसको सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा pi a b. Done. This question number eleven. Now question number twelve की बात करते हैं। The area of the region bounded by the curve y equal to x square and line y equal to sixteen. Y equal to x square और y equal to sixteen का एरिया निकालना है। तो सबसे पहले y equal to x square किस तरीके से जाएगा, इस तरीके से जाएगा। ये है y equal to x square और y equal to sixteen जो पैराबोला जाएगा, y equal to sixteen क्या बनेगी, लाइन बनेगी y equal to sixteen. तो अब क्या करना पड़ेगा हमको, इसके बीच का हमें एरिया निकालना है। ओके, तो बेटर टेक्निक क्या है, हम इसको y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें, क्योंकि यहाँ पर y की जो वैल्यू है जीरो से लेकर के सिक्सटीन तक बदलेगी, तो हम इसको y के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा ज़्यादा फ़ायदा है, क्योंकि हमें पूरा एरिया एक बार में ही मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए जीरो से लेके सिक्सटीन तक इंटीग्रेट करेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, फंक्शन आएगा x और यहाँ पे dy, limit y की कितनी, जीरो से लेके सिक्सटीन। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी निकलेगी, root y, because y equal to x square है तो x इक्वल टू अपने पास आ जाएगा रूट वाई। ओके, सो यहाँ पे रूट वाई रखिए, जीरो से लेके सिक्सटीन तक में इसको इंटीग्रेट कर दीजिए। सो जीरो से लेके सिक्सटीन तक में ये देखिए इंटीग्रेट किया हुआ है, तो जीरो से लेके सिक्सटीन तक में y d y solve answer करिए, कितना आएगा इसका आंसर, बी आ रहा है, बी आंसर है, मतलब कितना है two fifty six by three. Okay, simple, कुछ भी नहीं है इसमें। अच्छा, टू का मल्टीप्लाई क्यों किया है, टू का मल्टीप्लाई इसलिए किया है क्योंकि जितना एरिया राइट साइड में जाएगा उतना एरिया लेफ्ट साइड में भी जाएगा, इस वजह से यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई किया हुआ है। डन। अगला है the area of the region bounded by the curve x equal to y square y axis and line y equal to three y equal to four. चलिए देखिए क्या क्वेश्चन कहा गया है, x equal to y square मतलब y square equal to x, मतलब ये पैराबोला है, इस तरफ खींचेगा पैराबोला, वाई एक्सिस और y इक्वल टू थ्री और y इक्वल टू फोर, मतलब एक line y equal to three और एक line y equal to four, और <coughs> ये y एक्सिस, y एक्सिस मतलब ये वाला एक्सिस, मतलब आपको ये एरिया निकालना है। इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ मैं, डायग्राम क्लियर समझ में आएगा। देखिए आपके पास सबसे पहले एक पैराबोला है, एक पैराबोला आपके पास में जो दिया गया है क्या है, x equal to y square, x equal to y square उलझा रहा है आपको, सो आप इसको से उलझा लीजिए, y square equal to x हो गया। और आपके पास जो लाइन है, दो लाइनें हैं, एक है y equal to three and y equal to four. Okay, so नीचे वाली लाइन क्या होगी, y में थ्री डिस्टेंस पे है और ऊपर वाली लाइन जो है y में फोर डिस्टेंस पे है। आपको ये एरिया निकालना है। ओके, ये एरिया आपको निकालना है। तो कैसे निकलेगा देखिए, ये y एक्सिस के ऊपर है थ्री से लेके फोर तक, तो y की लिमिट लगाइए थ्री से लेके फोर, यहाँ पर क्या लाइए dy और कर्व रख दीजिए। कर्व क्या है आपके पास, कर्व है आपके पास x equal to y square और यहाँ पे y का फंक्शन कितना आएगा, y स्क्वायर। तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं। ये हो गया y cube by three तो वन अपॉन थ्री बाहर और लिमिट तीन से लेके चार, तो वन अपॉन थ्री, फोर का क्यूब माइनस थ्री का cube, so one upon three, four का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर और थ्री का क्यूब कितना होता है twenty seven. So sixty four minus twenty seven, four में से कितना जाएगा, चौदह में से सात गए, सात बच गए, ये बच गया पाँच में से दो गए तीन। So answer thirty seven by three, correct answer thirty seven by three. इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर लेंगे। Next question, the area of the region bounded by the curve y equal to x square plus x, x axis and the line x equal to two and x equal to five. तो भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये। तो क्या करना है आपको, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को अंदर लेना है और इंटीग्रेट करना है कहाँ से कहाँ तक, दो से लेके पाँच तक। तो दो से लेके पाँच डी एक्स में आप इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा two ninety seven by six. तो ये हमारा पार्ट वन <clears throat> सॉल्व हो गया है, इसके नोट्स आपको हम प्रोवाइड करा देंगे। अब इसके बाद हम पार्ट टू में चलते हैं। पार्ट टू में हम थोड़े से बड़े क्वेश्चंस लेंगे। पार्ट वन के क्वेश्चंस आप कर लीजिएगा बाद में। अब पार्ट टू की ओर चलते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है choose the correct answer from the given four options. आपके साथ चार चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको करेक्ट ऑप्शन जो है एक चुनना है। देखिए कह रहा है the area of the region bounded by the y axis, मतलब एक्सिस कौन सा वाई, और दूसरा है y equal to cos x and y equal to sine x. Limit दी गई है जीरो से लेके पाई बाई टू, कॉस है साइन है जीरो से लेके पाई बाई टू तक है। आइए सॉल्व करते हैं इसको किस तरीके से सॉल्व होगा। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए सबसे पहले हमारे पास वाई एक्सिस है और जीरो से लेके पाई बाई टू तक, तो हमें यहाँ तक का एरिया निकालना है जिसमें तीनों फंक्शन इन्वॉल्व हों। तीनों मतलब दो, y equal to cos x, y equal to sine x और कौन सा एक्सिस, वाई एक्सिस। तो देखिए दोनों फंक्शन जो है यहाँ पर आ करके एक दूसरे को मीट करते हैं। इस डायग्राम में देखिए अच्छे से, ये देखिए ऊपर से चल रहा है, ये जो है कॉस एक्स है, ऊपर वाला फंक्शन कॉस एक्स है, नीचे वाला फंक्शन क्या है साइन एक्स है, और ये दोनों आपस में आके मीट करते हैं और ये हमारा वाई एक्सिस है। तो मतलब अब हमें जो है इसके बीच का एरिया निकालना है। तो कैसे चलेगा ये, ये इस तरीके से चलेगा। ऊपर जो हमारे पास आएगा, ऊपर हमारे पास कॉस एक्स चलेगा, नीचे हमारे पास साइन एक्स चलेगा। ओके, तो लिमिट क्या बनेगी, जीरो से लेके pi by four cos x minus sine x integration of d x. तो जीरो से लेके पाई बाई फोर के अंदर आप इसको सॉल्व कर लीजिए। इस तरीके से स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। जीरो से लेके pi by four cos x minus sine x. अब इसके बाद सिंपल इंटीग्रेशन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The area of the region bounded by x square equal to four y, x square equal to four y and the line x equal to four y minus two. तो मतलब आपके पास एक पैराबोला है x square equal to four y जो कि ऊपर की तरफ जाएगा, एंड दूसरी लाइन है आपके पास x equal to four y minus two. तो पहले आप इसको सिंपली लाइन को ड्रॉ कर लीजिए, उससे फिर आपको दो पॉइंट निकालने पड़ेंगे। तो ये लाइन आपके पास आ चुकी है। अब इन पॉइंट्स को आप फाइंड करिए एक्स के। ओके, तो आपके पास ये पॉइंट मिल चुका है, ये पॉइंट आपको एक्स का मिला माइनस वन और ये पॉइंट आपको एक्स का मिला कितना टू। तो आपने दोनों पॉइंट सॉल्व करिए। एक्स के पास आपके देखिए पॉइंट मिल गया है, एक्स का मिला है माइनस वन एंड टू। तो आपके पास क्या चलेगा इंटीग्रेशन एरिया निकालने के लिए, सबसे पहले ऊपर है लाइन, तो आप क्या करोगे माइनस वन से लेके टू तक लाइन का वाई और यहाँ पे डी एक्स, और माइनस माइनस वन से लेकर के टू तक किसका वाई पैराबोला का, और यहाँ पर डी एक्स। तो यहाँ पे आप जो है लाइन का वाई देखिए ये है और पैराबोला का वाई ये है, और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा nine upon eight square unit. तो इसको करना पड़ेगा आपको, मैंने बस मेथड बता दी है, ठीक है, बाकी कुछ है नहीं क्वेश्चन में और बताने जैसा, तो सीधे आगे बढ़ते हैं, कुछ खास नहीं है इसमें, सिंपल क्वेश्चन है, आगे चलते हैं। अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट होगा तो मैं अपने आप रुकूंगा, आपको और ज़्यादा एक्सप्लेन करूंगा। देखिए the area of the region bounded by the curve y equal to under root sixteen minus x square and x axis. तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपको उलझा रहा है, y equal to under root sixteen minus x square का पहले स्क्वायर कर दीजिए। तो ये है भैया आपके पास y square equal to sixteen minus x square, so x square plus y square equal to sixteen, मतलब ये सर्कल है, तो सर्कल का आपको एरिया निकालना है विद एक्स एक्सिस के साथ, ओके। तो area region bounded by the curve with x axis, तो भैया एक्स एक्सिस के साथ आपको एरिया निकालना है, तो एक्स एक्सिस के साथ तो चारों तरफ का एरिया निकलेगा, मतलब ये भी निकलेगा, ये भी निकलेगा, ये भी निकलेगा, ये भी निकलेगा। तो एक तरीके से आपके पास क्या निकलेगा, ये सर्कल का एरिया निकलेगा, और सर्कल का एरिया होता है कितना, पाई आर स्क्वायर, तो pi into r square, r कितना है अपने पास में सिक्सटीन, आर स्क्वायर सिक्सटीन है, तो इसका एरिया आंसर कितना होगा सिक्सटीन पाई। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, एक मिनट, ए एट पाई कह रहा है विद एक्स एक्सिस, क्यों भाई हमने क्या गलती कर दी? देखिए क्वेश्चन की गलती यहाँ पे, क्वेश्चन को लिखना पड़ेगा विद पॉजिटिव एक्स एक्सिस। आप मुझे एक्स एक्सिस में बोल रहे हो और आप ऊपर का एरिया निकाल रहे हो, तो भाई क्वेश्चन को बताना पड़ेगा कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस, क्योंकि क्वेश्चन ने ऊपर का निकाला है, ठीक है ना। तो हमारे पास जो आंसर आएगा यहाँ पे, हम्म, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ठीक है बिल्कुल। तो अभी हमारा आंसर यहाँ पे कितना आया है सिक्सटीन पाई, बट यदि आप पॉजिटिव एक्सेस कर दोगे तो आपका आंसर जस्ट इसका आधा हो जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा एट पाई। सोल्यूशन देख लीजिए इसका किस तरीके से किया गया, फंक्शन दिया गया है, okay, under root sixteen minus x square, और लिमिट देखिए कहाँ से कहाँ, माइनस फोर से लेके फोर तक इंटीग्रेट कर दीजिए। तो माइनस फोर से लेके फोर तक आपने इंटीग्रेट कर दिया है, तो फोर माइनस एक्स स्क्वायर का आपने इंटीग्रेशन करके जो आंसर आ गया है वो एट पाई आ गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number twenty seven, area of the region first quadrant of the circle x square plus y square equal to thirty two. तो भाई आपको कितने का एरिया चाहिए है, इस क्वाड्रेंट का एरिया चाहिए ओनली। तो आपको वाई डी एक्स करना है सिंपल सिंपल, है ना, और आपको ये निकालना है कि यहाँ पर ये डिस्टेंस कितनी होगी, ये डिस्टेंस कितनी होगी। तो ये डिस्टेंस किसके इक्वल होगी, रेडियस के इक्वल। तो x square plus y square equal to r का स्क्वायर होता है। बत्तीस को मैं क्या लिख सकता हूँ, सिक्सटीन इंटू टू, और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ फोर रूट टू का होल स्क्वायर। तो आपके पास जो रेडियस बनेगी वो क्या बन गई, फोर रूट टू। तो लिमिट क्या चलेगी आपकी, जीरो से लेके फोर रूट टू। देखते हैं, तो ये देखिए x की वैल्यू आ गई कितनी, फोर रूट टू। तो लिमिट आपकी चलेगी कितनी, जीरो से लेके फोर रूट टू। <clears throat> यस, ये देखिए आपकी लिमिट कितनी चल गई, जीरो से लेके फोर रूट टू तक आपकी लिमिट चल गई है। और आपको अब निकालना है सर्कल का एरिया। तो एक बढ़िया बात हो रही है यहाँ पे, देखिए ये जो आपके पास में लाइन है, line y equal to x है, y इक्वल टू क्या है, x है। तो line y equal to x मतलब ओरिजिन से जाने वाली लाइन जब सर्कल को काटेगी तो ये इस तरीके से काटेगी फोर पर। ओके, इस लाइन का कट पॉइंट जो निकलेगा सर्कल के साथ वो कहाँ पर निकलेगा, फोर पर। तो दो लिमिट आपके पास बनेगी, एक बनेगी जीरो से लेके फोर और एक बनेगी फोर रूट टू, फोर से लेके फोर रूट टू, एक बन गई जीरो से लेके फोर और एक बन गई फोर से लेके फोर रूट टू। तो अब आप इसको जीरो से लेके फोर तक पहला पार्ट इंटीग्रेट करो। पहला पार्ट किसका होगा, लाइन का, y इक्वल टू एक्स, और दूसरा पार्ट कितना होगा, ये आपका इसका होगा सर्कल का, तो सर्कल का लगा देंगे ये। अब आप इसको इंटीग्रेट करिए तो इस तरीके से आपका आंसर आ जाएगा फोर पाई स्क्वायर यूनिट। अब इसकी मैं शॉर्ट ट्रिक की बात करता हूँ कि इसकी शॉर्ट ट्रिक कैसे आ जाए। देखो भाई, ये जो होता है ना, ये सर्कल का एक क्वार्टर होता है और सर्कल का एक क्वार्टर का एरिया कितना होता है, pi r square by four. But ये इसने और ब्रेक कर दिया, हाफ में ब्रेक कर दिया, तो ये कितना हो गया, ये हो गया pi r square by eight. तो पाई की जगह पाई है, रेडियस की जगह कितना दिया है थर्टी टू, और एट तो एट है, तो आंसर कैंसिल करोगे, आंसर कितना आएगा इसका फोर पाई। तो करेक्ट आंसर इसका कितना हो जाएगा, फोर पाई। अगला question, area of the region bounded by the curve y equal to cos x and x equal to zero से लेके x इक्वल टू पाई। तो x इक्वल टू ज़ीरो ये है और ज़ीरो से लेकर के पाई तक आपको एरिया निकालना है। देखिए पाई बाई टू है और फिर पाई, थोड़ा सा गलती यहाँ पे पाई यहाँ पे आएगा, आगे कर दिया है भाई, ज़ीरो से लेके पाई बाई टू और पाई बाई टू से लेके पाई, क्योंकि आगे तो ये थ्री पाई बाई टू आता है कॉस के केस में, गलती लिखी हुई है उसको सही कर लीजिए। तो जीरो से लेके पाई और पाई से लेकर के three pi by two, three pi by two, done. तो अब हमें एरिया निकालना है। तो देखिए ज़ीरो से लेकर के पाई तक का पॉजिटिव कॉस एक्स है और पाई बाई टू से लेकर के, सॉरी ज़ीरो से लेकर पाई बाई टू तक पॉजिटिव है और पाई बाई टू से लेकर पाई तक क्या है, निगेटिव है। तो निगेटिव का एरिया निकालने के लिए क्या लगा दिया करो, मॉड लगा दिया करो। तो पॉजिटिव साइड में मॉड लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, निगेटिव साइड में मॉड लगा दीजिए। तो आंसर सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा इसका कितना, two square unit. So this is done.
Next question, the area of the region bounded by the parabola y square equal to x and the straight line two y equal to x. तो अपने पास पैराबोला है एक y square equal to x और दूसरी स्ट्रेट लाइन है two y equal to x. तो two y equal to x को मैं क्या लिखूंगा, y is equal to x upon two. मतलब ये जो है स्ट्रेट लाइन इस तरीके से जा रही है। Okay, y square equal to x parabola है and two y x, two y equal to x इस तरीके से ये लाइन जा रही है। तो आपको इसका एरिया निकालना है। कैसे करेंगे सॉल्व, दो पॉइंट फाइंड कर लेंगे, जीरो से लेकर के फोर तक पैराबोला का एरिया माइनस जीरो से लेकर फोर तक लाइन का एरिया। तो देखिए जीरो से लेकर फोर तक पैराबोला का area root two root x बन जाएगा और जीरो से लेकर फोर तक लाइन का एरिया है एक्स बाई टू। अलग अलग सॉल्व कर लीजिए, आपके पास आंसर आ जाएगा four by three square unit. Okay, and इसकी एक शॉर्ट ट्रिक भी होती है। आपके पास अगर कोई पैराबोला है y square equal to four a x और लाइन आपके पास है y equal to m x, तो जो एरिया होता है वो होता है eight a square upon three m cube, ये होता है इसका एरिया। तो eight a square upon three m cube. तो यहाँ पे देखिए ए कैसे निकालूँ मैं, तो y square equal to four a x से कंपेयर किया जाए तो फोर ए की वैल्यू किसके इक्वल है, वन के इक्वल है। So four a equals to one है तो ए की वैल्यू आ गई one upon four. So eight into a square one upon four का स्क्वायर कितना होगा, वन बाई सिक्सटीन होगा, और थ्री और एम की वैल्यू देखिए यहाँ पे क्या है, y is equal to one upon two x हो जाएगा। तो m की वैल्यू है वन बाई टू, तो वन बाई टू का क्यूब करूँगा तो वन अपॉन एट हो जाएगा। ओके, तो एट टू जा सिक्सटीन एंड टू फोर जा एट, तो आंसर इसका आना चाहिए फोर, सॉरी यहाँ पे मैं थ्री भूल गया था, तो थ्री भी आएगा, तो आंसर इसका कितना आ गया फोर बाई थ्री। तो शॉर्ट ट्रिक से इसका फॉर्मूला याद कर लीजिए, इसका होता है eight a square upon three m cube. Okay, तो eight a square upon three m cube से आपका आंसर आ गया कितना, four by three square unit. अगला क्वेश्चन है the area of the region bounded by the curve y equal to sine x between the ordinates x equal to zero and x equal to pi by two. तो x equal to zero से लेके x equal to pi by two का एरिया निकालना कुछ करने को है ही नहीं इसमें, सीधे इंटीग्रेशन कर दीजिए, आपका एरिया आ जाएगा। Next question, the area of the region bounded by the ellipse, इतना तो कुछ भी नहीं है करने के लिए, आप इसमें सिंपल है। ए की बाउंड्री देख लीजिए, पाँच से लेके जीरो से लेके पाँच तक, तो लिमिट जीरो से लेके पाँच में इंटीग्रेट कर दीजिए किसको, y को, x के रिस्पेक्ट में। तो जीरो से लेके पाँच तक आपने इंटीग्रेट कर दिया। अच्छा, आप कहेंगे माइनस पाँच से लेके पाँच क्यों कर रहे हैं, भाई करने दो, कोई दिक्कत नहीं है। हम अगर जीरो से लेके पाँच करेंगे तो हमको चार का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि चार हिस्से बनेंगे। और अगर आप माइनस पाँच से लेके पाँच करोगे तो ऊपर और नीचे के दो हिस्से बनेंगे, तो आप दो का मल्टीप्लाई कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन सही है। इस तरीके से आप सॉल्व कर लीजिए, इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी पाई।
अगला question, the area of the region bounded by the circle x square plus y square equal to one. अगर शॉर्ट ट्रिक की बात की जाए तो pi square pi r square, तो पाई इंटू आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, तो पाई इंटू वन आंसर कितना आ जाएगा, पाई आ जाएगा, डन। तो बी इसका ऑप्शन होगा। और बाकी मेथड करने का तरीका यही है, y equal to one minus x square, zero से लेके वन तक इंटीग्रेट कर दीजिए, so simple. Next question thirty three, the area of the region bounded by the curve y equal to x plus one, x equal to two and x equal to three. भाई कितना सिंपल क्वेश्चन है, y equal to x plus one ऐसी लाइन आएगी और x equal to one से लेके x equal to three में इंटीग्रेट करना है, तो x equal to one, x की लिमिट टू से लेके थ्री में इंटीग्रेट कर दीजिए, सिंपल आंसर आ जाएगा। अगला वो x equal to two y plus three और लाइन की लाइन है y equal to minus one से लेके y equal to plus one. देखो ये थोड़ा सा क्वेश्चन डिफरेंट है। अब इसमें क्या है, आपको y की लिमिट दी गई है, <clears throat> आपको क्वेश्चन को y में इंटीग्रेट करना है, तो यहाँ पे y की limit minus one plus one, तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या आएगा dy, मतलब अब आपको यहाँ पे x लगेगा, तो x की value two y plus three as it is रख दीजिए, ओके। ये देखिए इस तरीके से, तो x की value two y plus three और जो y की लिमिट चलेगी माइनस वन से लेके प्लस वन, ठीक है ना, और इसको आप इंटीग्रेट कर दीजिए माइनस वन से लेके प्लस वन, तो करेक्ट आंसर कितना आ गया इसका, सिक्स स्क्वायर यूनिट। तो <clears throat> यहाँ पर हमने दो पार्ट कर लिए हैं इसके आज की शीट के, और काफ़ी सारे क्वेश्चन हो गए हैं। हम आपको इसके क्वेश्चंस भेज देते हैं ग्रुप में और आप लोग इनके क्वेश्चंस और लगा करके कल हमें दिखाइएगा। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Have a nice day, bye bye. Okay, तो वंस अगेन स्टार्ट करते हैं क्लास को। देखिए इसके पहले हमने वेरी शॉर्ट आंसर और शॉर्ट आंसर क्वेश्चन कर लिए हैं। अब करते हैं क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव इसके पहले हो चुके हैं, अब थोड़े से बड़े क्वेश्चंस देखेंगे। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है, find the area of the region bounded by y square equal to nine x and y equal to three three x. तो y square equal to nine x हमारे पास एक पैराबोला दिख रहा है और y equal to three x हमारे पास स्ट्रेट लाइन दिख रही है। तो x के हम पॉइंट सॉल्व करेंगे दोनों के लिए। सो एक पॉइंट क्या मिल गया जीरो और एक पॉइंट मिल गया है वन। तो जीरो से लेके वन तक ऊपर पैराबोला बनेगा और जीरो से लेके वन तक क्या नीचे बनेगा, लाइन बनेगा। और पैराबोला में से लाइन के एरिया को माइनस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। और बाकी यदि इसकी शॉर्ट ट्रिक की बात करते हैं तो y square equal to four x और y equal to three x से जो शॉर्ट ट्रिक बनती है वो होती है eight a square upon three m cube. तो यहाँ पे एट इंटू ए कितना बनेगा, देखिए यहाँ पे फोर इक्वल्स टू नाइन है, सो ए बनेगा nine by four. So nine by four का whole square upon three into m, m मतलब थ्री का क्यूब है, सो थ्री का क्यूब इक्वल्स टू हो गया twenty seven. So eight into nine का स्क्वायर एट्टी वन और नीचे हो जाएगा फोर, फोर जा sixteen into three into twenty seven, सत्ताईस से तीन बार इक्यासी हुआ, तीन से तीन चला गया, so eight one by two. So इसका आंसर आना चाहिए one by two, correct answer. Short trick से कितना आ गया वन बाई टू। सो कुछ खास डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, सो सिंपल इट इज। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Find the area of the region bounded by the parabola y square equal to two p x and x square equal to two p y. तो इसकी शॉर्ट ट्रिक क्या होती है, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर करके नीचे आपको कितने का डिवाइड करना पड़ता है <coughs> ओके, नीचे आपको दोनों की लेटस रेक्टम का मल्टीप्लाई करके sixteen a square by three का डिवाइड करना पड़ता है। ओके, तो इसका आंसर कितना आ गया, देखिए दोनों की लेटस रेक्टम पहले की है टू पी, दूसरे की भी कितनी है टू पी, डिवाइड बाई थ्री, तो आंसर आएगा four p square upon three. चलिए चेक करते हैं शॉर्ट ट्रिक से। So four p square by three correct answer इसका four p square by three using the short trick हमको मिल चुका है। अब बात करते हैं सॉल्व कैसे करेंगे। तो एक पैराबोला हमारे पास बन जाएगा y square equal to under root two p x, दूसरा x square equal to two p y है, तो x square equal to under root two p y हो जाएगा। दोनों को हम एक्स के लिए सॉल्व कर देंगे, वाई की जगह यहाँ पे वैल्यू रख दी हमने, तो दोनों को सॉल्व कर लीजिए और दोनों को सॉल्व करने के बाद हमारे पास जो है x की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो से लेके टू पी। अब ज़ीरो से लेके टू पी में ऊपर वाला पैराबोला कौन सा है, ऊपर वाला पैराबोला है y का, एक्स का, x की डायरेक्शन में जाने वाला, मतलब y square equal to two p x. तो ऊपर वाले पैराबोला ऊपर से एरिया ज़ीरो से लेके कहाँ तक, टू पी तक, और y की वैल्यू कितनी आ जाएगी under root two p x minus zero से लेके टू पी तक, और यहाँ से x की वैल्यू दी गई है तो y is equal to कितनी आ जाएगी x square upon two p. तो x square upon two p में इंटीग्रेट कर देंगे इसको, देख लेते हैं, यस बिल्कुल सही। तो इस तरीके से आप इसको फिर सिंप्लीफाई करते जाओ और आपका आंसर आ जाएगा four p cube by four p square by three square unit. अगला क्वेश्चन देखिए, ये बेहतर दिख रहा है, y equal to x cube जो कि एक क्यूबिक पैराबोला होता है, त्रिघातीय समीकरण पैराबोला, ये देखिए, और दूसरी लाइन क्या है y equal to x plus c, ये जा रही है आपके पास में। ओके, और किसके साथ बोल रहा है x equal to zero, x equal to zero मतलब वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस तो ये होता है, तो ये वाला एरिया हमको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे इस एरिया को, बेटर है आप y के साथ इंटीग्रेट कर दो, बेस्ट इसको है। एक तो y के साथ इंटीग्रेट कर सकते हो, और यदि y के साथ नहीं करना है x के साथ करोगे जैसे इस क्वेश्चन में दिया है, तो क्या चलेगा जीरो से लेकर के टू तक, क्योंकि यहाँ पे लिमिट आ रही है कितनी, जीरो से लेकर टू। किसका एरिया है, y लाइन का एरिया, माइनस जीरो से लेकर टू y किसका, पैराबोला का। तो लाइन के एरिया में से पैराबोला के एरिया को क्या कर दो, माइनस कर दो। तो लाइन की वैल्यू कितनी है y equal to x plus six, और पैराबोला कितना है y equal to x cube. तो देखिए x प्लस सिक्स जीरो से लेकर टू तक और एक्स क्यूब जीरो से लेकर टू तक आपने इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया तो आपके पास आंसर आ जाएगा सिंप्लीफाई कर लीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री डन, कुछ मुश्किल नहीं है, कुछ डिस्कस करने जैसा भी नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है x square equal to four x. अरे भाई फिर से शॉर्ट ट्रिक लग गई, इसका इसका मल्टीप्लाई फोर फोर या सिक्सटीन और अपॉन में थ्री, और बाकी तो तरीका किया हुआ है काफ़ी बार ये question. Okay, x square equal to four y, y square equal to four x, multiply करके सिक्सटीन बाई थ्री आंसर आ जाएगा। इसका पॉइंट फाइंड करना पड़ता है, तो ये पॉइंट कितना आ रहा है फोर कॉमा जीरो, तो लिमिट लगेगी जीरो से लेके फोर तक, डन। अगला question, find the area of the region included by y square equal to nine x and y equal to x. तो y square equal to nine x ये जा रहा है, y square y equal to x ये जा रहा है, तो बस सॉल्व कर लीजिए। ये पॉइंट कितना आ जाएगा, ये नाइन आ जाएगा। ओके, नाइन कॉमा जीरो, तो जीरो से लेके नाइन तक ऊपर पैराबोला है, तो root nine x minus x, simplify कर दीजिए। यदि शॉर्ट ट्रिक की बात की जाए तो क्या लगती है, eight a square upon three m cube, ये होता है एरिया। ओके, तो इसमें शॉर्ट ट्रिक लगा के भी आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, find the area of the region enclose by x square equal to y and y equal to x equal to. तो x square equal to y जो पैराबोला है वो ऊपर की तरफ जाएगा और y equal to x plus two जो लाइन है इस तरीके से जाएगी। तो आप देखिए जो लाइन काट रही है माइनस वन पर और टू पर काट रही है, तो माइनस वन से लेकर के टू तक लाइन का y, माइनस माइनस वन से लेकर के टू तक पैराबोला का y। Okay, so minus one से लेकर टू तक लाइन का y और माइनस वन से लेकर के टू तक पैराबोला का y क्या है, एक्स स्क्वायर, जिसको माइनस कर दीजिए, आंसर आ जाएगा nine by two. Next question देखते हैं, question number seven, find the area of the region bounded by x line x equal to two and parabola y square equal to eight x. तो x equal to two line ये होती है और y square equal to eight x, तो पैराबोला एक्स की तरफ जा ही रहा है, तो लिमिट क्या बन गई, जीरो से लेकर टू, टू जरूर लगाइएगा क्योंकि ऊपर भी integration हो रहा है नीचे भी, तो टू टाइम integration y कितना बन जाएगा अंडर रूट एट एक्स, बस इंटीग्रेट कर दीजिए, टाइम पास क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, sketch the region y equal to four x minus x square x axis. Okay, तो ये कह रहा है स्केच करो, ओ मतलब ड्रॉ करना है, तो एक चीज़ तो यहाँ लिखनी चाहिए, एक्स एक्सेस तो लिखा है विद पॉजिटिव एक्स एक्सेस, क्योंकि जो ड्रॉ किया इन लोगों ने माइनस टू से लेके प्लस टू कॉमा जीरो बना दिया, ठीक है भाई। स्क्वायर कर देंगे तो y square equal to four minus x square x square plus y square equal to four, जो कि एक सर्किल दे रहा है, और सर्किल का ये अपर हाफ रीजन है। एरिया निकालने के लिए माइनस टू से लेके टू तक integrate four minus x square कर दिया है, ये आपके पास आंसर आ गया, so simple two pi. Next question देखिए, calculate the area under y equal to two root x, कहाँ x इक्वल टू जीरो से लेके x इक्वल टू वन तक, मजाक क्वेश्चन है, x इक्वल टू जीरो से लेके x इक्वल टू वन तक का integration कर दीजिए, डी एक्स लगा दीजिए, लिमिट लगाइए जीरो से लेके वन, फंक्शन क्या है आपके पास में y equal to two root x, simple question, zero से लेके वन तक इंटीग्रेट कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, using the integration find the area bounded by the line two y equal to five x plus seven. तो भैया y equal to five x plus seven upon two और लिमिट क्या है x इक्वल टू टू से लेके x इक्वल टू एट, तो x इक्वल टू टू से लेके x इक्वल टू एट में five x plus seven upon two को इंटीग्रेट कर दीजिए, एकदम बच्चे वाला क्वेश्चन आराम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, draw the rough sketch of the graph y equal to under root x minus one. धोखा देने की कोशिश, स्क्वायर कर दीजिए, वाई स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा x माइनस वन, मतलब भाई साहब ये पैराबोला है, x की पावर वन की तरफ खुल रहा है। ओके, और x इक्वल टू जीरो पर y की वैल्यू कितनी है, माइनस वन। अगर आप x की वैल्यू जीरो देते हैं तो y की वैल्यू कितनी, sorry y square equal to minus one मिल रही है। तो y equal to under root x minus one को आप ड्रॉ कर दीजिए। ओके, ये किस पॉइंट से जाएगा, अगर आप y इक्वल टू जीरो करते हैं तो x इक्वल टू वन आता है, मतलब ये x एक्सिस को वन पर टच कर रहा है। जी हाँ, इस तरीके से x एक्सिस को ये कहाँ पर टच कर रहा है, वन पर। क्यों? क्योंकि आप जिस समय y इक्वल टू जीरो डालते हैं तो x minus one equal to zero means x equal to one, तो ये वन कॉमा जीरो से होके जा रहा है पैराबोला। हमें क्या करना है, हमें निकालना है स्केच वन से लेके फाइव तक में। Okay, x equal to one, so this line is x equal to one and one के आगे टू थ्री फोर फाइव, तो ये लाइन क्या है हमारे पास, वन से लेके फाइव है। सो हमें इसका एरिया निकालना है, तो क्या करेंगे, टू तो लगाना ही पड़ेगा यहाँ पे क्योंकि डबल हो रहा है ना। ओके, टू टाइम्स करना पड़ेगा हमको, टू टाइम्स अंदर ही कर दिया। चलिए अब इसके बाद with positive x axis two मुझे दिखाई नहीं दे रहा है भाई, x इक्वल टू वन से लेके x इक्वल टू फाइव तक का एरिया, पॉजिटिव एक्स एक्सिस तो बोला नहीं है, आई थिंक ये टू तो इंटीग्रेशन वाला टू है, टू अपॉन थ्री, फिर टू का इस्तेमाल क्यों नहीं किया यहाँ पे। हम्म, नहीं, ये इसमें लिखना चाहिए था कि एरिया जो निकालना है केवल अपर हाफ जोन का निकालना है, इसमें टू का मल्टीप्लाई तो किया नहीं कहीं पर, क्योंकि देखिए सीधा सीधा इंटीग्रेशन कर दिया वन से लेके फाइव के बीच का। ओके, और यदि इसको मैं सॉल्व करता हूँ, देखो अंदर एक बार सॉल्व कर लेता हूँ, तो two by three, five minus four, four की पावर थ्री बाई टू लो, तो टू की पावर टू, टू की पावर थ्री यानी eight, two by three into two की पावर थ्री एट, यानी कि सिक्सटीन बाई थ्री। तो मतलब भाई ये जो एरिया निकला है ये ऊपर ऊपर का एरिया निकला है। अगर आपको नीचे का एरिया निकालना है तो टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बिकॉज यहाँ पे टू का मल्टीप्लाई तो नहीं है, ठीक। तो केवल ऊपर हाफ का एरिया रखा, ओके, अपर हाफ एरिया, इसको बोलते हैं विद पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये भी बोल सकते हो। Next question, determine the area under the curve y equal to a square minus x square. लो तो क्या आ जाएगा भाई, y equal to a square minus x square, मतलब ये भी पैराबोला, सॉरी ये सर्कल बनेगा, बिकॉज स्क्वायर कर दो तो y square equal to a square minus x square, तो x square plus y square equal to कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर। सही तो कर रहे हैं ना, तो ठीक, एकदम सही। तो ये सेंटर कितना है इसका, जीरो कॉमा जीरो, और हमको एरिया निकालना है कहाँ, x इक्वल टू जीरो से लेके x इक्वल टू ए तक। ओके, मतलब x इक्वल टू जीरो से लेके x इक्वल टू ए तक, मतलब लिमिट लगेगी जीरो से लेके a और integration करना पड़ेगा x के रिस्पेक्ट में y का, तो y कितना है under root a square minus x square. अब देखिए जी, एक प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि इस क्वेश्चन में फिर से नहीं बोला है x equal to zero to x equal to a, तो भाई ये कर्व जब नीचे घूम करके आएगा तो यहाँ से भी तो आएगा। ओके, तो इसमें विद पॉजिटिव एक्स एक्सिस इनको बोलना चाहिए, अदरवाइज हमको टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ बोला ही नहीं गया तो हमको टू का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि x equal to zero y axis है, x इक्वल टू टू ये है पूरा का पूरा, तो दो का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें, नहीं तो इनको बोलना पड़ेगा with positive x axis. Okay, ये done. Find the area bounded by the region y equal to root x and y equal to x. तो y equal to root x क्या है भाई, y equal to root x जो होती है अपने पास, स्क्वायर कर दो तो y equal to x बन गया पैराबोला, और ये क्या बन गई, लाइन बन गई है। तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, जीरो से लेके वन तक में इंटीग्रेट कर दो, ऊपर आएगा पैराबोला, नीचे आएगी लाइन, पैराबोला का एरिया माइनस लाइन का एरिया, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, आंसर कितना आ गया one upon six square unit. बताने जैसा कुछ है नहीं, जी भर के एक बार देख लीजिए इसको, y equal to root x से लेके y इक्वल टू एक्स, दोनों को सॉल्व करके पहले x की वैल्यू निकालेंगे, फिर इसके बाद सिंप्लीफाई करके एरिया आ जाएगा। Question number fourteen, find the area enclose by the curve y equal to minus x square. नीचे की तरफ है, पैराबोला नीचे की तरफ जाएगा और लाइन दी गई है x plus y plus two, तो इसको बनाओगे तो ये इस तरीके से लाइन जा रही है। आपको एरिया निकालना है कौन सा, लाइन का पैराबोला के साथ। ओके, ये अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लाइन का एरिया, क्योंकि भले ही उल्टा है बट शेड तो करेगा ना। और एक चीज़ याद रखना, मॉड लेना, क्योंकि मॉड नहीं लोगे तो एरिया लाइन का कैसा आएगा मालूम आपको, एरिया आएगा आपको लाइन का निगेटिव आएगा। तो लाइन का एरिया और लाइन के एरिया में से आपको पैराबोला का एरिया क्या करना है, माइनस करना है, ठीक है ना। तो लाइन के एरिया में से पैरा वाले पैराबोला के एरिया को क्या करोगे आप, माइनस करोगे। तो देखो इन लोगों ने क्या कलाकारी कर दी है, मैं तुमको समझाता हूँ। देखो यहाँ से लाइन कितनी आएगी, तो लाइन कितनी आएगी, x plus y plus two equal to zero. ये गलती करेंगे इसमें बच्चे लोग, y equal to minus x minus two, done. तो सबसे पहले लाइन के एरिया का मॉड ले लो, तो ये मॉड ले लिया अपन ने लाइन का एरिया। लाइन का एरिया कितना है, माइनस एक्स माइनस टू, ये लाइन का एरिया है। डी एक्स लिमिट कहाँ से कहाँ तक, माइनस वन से लेकर टू तक, माइनस वन से लेकर के टू तक की लिमिट डी एक्स इंटीग्रेट कर दिया, माइनस। अब क्या करना है, दूसरा पार्ट, <clears throat> दूसरा पार्ट जो आपके पास में है, किसका एरिया आपको इसमें से सब्ट्रैक्ट करना है, लाइन के एरिया में आपको सब्ट्रैक्ट करना है पैराबोला का एरिया। और पैराबोला यहाँ पे क्या जा रहा है, पैराबोला जा रहा है यहाँ पे y की तरफ, तो X square y equal to minus x square, ये आपका पैराबोला है, y equal to minus x square. Okay, तो आपको इसको माइनस करना है किसको, फंक्शन है minus x square d x, तो ये माइनस और ये माइनस को भाई साहब ने यहाँ पे क्या कर दिया, प्लस कर दिया। तो और लिमिट तो दोनों की सेम है ना, माइनस वन से लेके टू, तो इसको कंबाइंड करके बना दिया माइनस वन से लेके टू, ये है माइनस एक्स, ये है माइनस टू और ये है प्लस का एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर क्या ले लिया है डी एक्स। बस, तो इसको इंटीग्रेट कर दीजिए और आपके पास आंसर आ जाएगा नाइन बाई टू। तो इतनी वर्कशीट में मुझे ये क्वेश्चन थोड़ा सा बढ़िया लगा। So I would like to give this question as important, somewhat new in this question, थोड़ा सा नयापन है इस क्वेश्चन में, देख लो एक बार अच्छे से आप लोग भी। y equal to minus x square है, ठीक है ना, इसलिए फंक्शन में माइनस करना था तो वो प्लस हो गया है और टोटल का मॉड ले लिया गया है। तो आप अलग अलग मॉड ले लो या टोटल का मॉड ले लो, आंसर सेम आएगा, बस माइनस प्लस का ध्यान रखना। Nine by two square unit. Next question, find the area bounded by the curve y equal to root x and x equal to two y plus three. तो फिर से पैराबोला है भाई, y square equal to x और x equal to two y plus three, मतलब एक लाइन बनेगी, तो y square equal to two x and x equal to two y plus three. किसके साथ एरिया निकालना है, with first quadrant quadrant and x axis. तो एक्स एक्सिस के साथ आपको एरिया निकालना, तो कट पॉइंट फाइंड कर लो। कट पॉइंट कितना आया देखिए एक्स का, एक मिनट भाई साहब, इसमें एक्स के लिए साथ एरिया तो निकालना है एक्स एक्सिस के साथ, तो कैसे निकाल दिया गया देखिए, एक्स एक्सिस के साथ हमारा एरिया ये वाला आएगा। तो इंटरेस्टेड हम यहाँ पे y की वैल्यू लेकर के हैं, तो अगर यहाँ से लेकर के मैं यहाँ तक, कौन सी वैल्यू, जीरो से लेकर के थ्री तक, अगर मैं जीरो से लेकर के थ्री तक डी वाई के अलोंग इसको इंटीग्रेट कर दूं, ठीक है, जीरो से लेकर थ्री तक, तो लाइन का एरिया, और फिर मैं पैराबोला का x माइनस कर दूं, माइनस जीरो से लेके थ्री पैराबोला का x, तो पैराबोला का x क्या है देखो जी, x equal to y square है ना, yes, x equal to y square. तो पैराबोला जीरो से लेके थ्री यदि मैं माइनस कर दूंगा तो लाइन के एरिया में से पैराबोला का एरिया माइनस हो जाएगा, तो लाइन और पैराबोला का common area with respect to x axis आ जाएगा। तो जीरो से लेके थ्री, एक्स की वैल्यू लाइन की कितनी दी है, लाइन की एक्स है two y plus three, so यहाँ पे पुट करो भाई टू वाई प्लस थ्री का integration with respect to x minus zero से लेके थ्री, पैराबोला का क्या है वाई स्क्वायर, और यहाँ पे लिमिट डी एक्स। बस सॉल्व कर दीजिए, आंसर आ जाएगा nine square unit, done. So ये फाइल भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है नाइन क्वेश्चन की। Exemplar problem that is very important for all type of examination including CBSE, KVS, TGT, PGT. इसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, बहुत सारे क्वेश्चन डायरेक्ट इसके आते हैं, इसलिए मैं इसको सॉल्व करवा रहा हूँ यहाँ पे।
Okay guys, so this is enough for the day. We have completed so many questions, so I think इतना आज के लिए काफ़ी है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा और फिर से हम क्लासेस लेंगे। Till then have a nice day, bye bye, जय हिंद, जय भारत।